Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने इंपॉर्टेंट Economics के कंसेप्ट देखेंगे, Micro Economics के। गाइस सेकंड टर्म cbse के बहुत लिमिटेड चैप्टर आ रहे हैं, बट कौन-कौन से टॉपिक है जो आपको अच्छी तरीके से पढ़ के जाने हैं। तो गाइस सबसे पहले अगर हम चैप्टर की बात करें दैट इज प्रोडक्शन फंक्शन, उसमें आपका एक लॉ दे रखा है जिसका नाम है लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन। इसे आपको अच्छी तरीके से समझना है, इसकी अजम्पशन, डेफिनेशन सब अच्छी तरीके से करके जाना है, क्योंकि मोस्टली केसेस में ये आता है। और कई स्कूल वाले लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न भी दे देते हैं जो इसके सामने कुछ भी नहीं है। अगर आपने ये वाला लॉ करा है तो इसके सामने डिमिनिशिंग रिटर्न का लॉ कुछ भी नहीं है, तो उसे भी रीड कर लेना जस्ट, कई बार स्कूल में दे देते हैं, बट इंपॉर्टेंट कौन सा है ये है, क्योंकि मोस्टली स्कूल्स ये देते हैं। इसके बाद अगर हम आगे बढ़े गाइस, कॉस्ट की बात करें तो कॉस्ट में गाइस आपको पता है टेबल बनाना है, total cost is equals to fix plus variable cost, marginal cost है, है ना, तो आपको एक तो टेबल आनी चाहिए। सेम रेवेन्यू चैप्टर में भी टेबल आनी चाहिए कि total revenue, marginal revenue, average revenue. अब गाइस टेबल ना इसमें भी दे रखी है प्रोडक्शन में, marginal product, total product, average product. तो कंसेप्ट सेम है कि एवरेज कैसे निकालते हैं, टोटल डिवाइडेड बाय आउटपुट, है ना। कंसेप्ट तीनों ही केसेस में सेम रहेगा, तो आपको टेबल की अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है। कॉस्ट एंड रेवेन्यू में गाइस रिलेशन भी समझ के जाने हैं अच्छी तरीके से, क्योंकि कई बार मार्जिनल कॉस्ट का टोटल कॉस्ट के साथ क्या रिलेशन है, वेरिएबल कॉस्ट और मार्जिनल कॉस्ट का वो कर्व पूछ लेते हैं, रिलेशन पूछ लेते हैं, तो वो भी आपको समझ के अच्छी तरीके से जाना है। इसका मैं एक आपको ट्रिक बता सकती हूँ कि अगर आप टेबल को समझ लें, टोटल कॉस्ट की टेबल या फिर मार्जिनल कॉस्ट, इनके टर्म्स को समझ लें, तो आप ये रिलेशन अपने आप भी बनाकर लिख सकते हो। इसके बाद अगर हम बढ़े गाइस सप्लाई चैप्टर में, सप्लाई चैप्टर में जनरली हम लॉ ऑफ सप्लाई तो पढ़ के चले जाते हैं, बट जो गाइस एक मेन डिफरेंस पूछा जाता है हमसे movement along the demand curve या शिफ्ट इन डिमांड कर्व, या इसी के जो बच्चे हैं पार्ट्स है, कॉन्ट्रेक्शन इन सप्लाई या डिक्रीज इन सप्लाई, कॉन्ट्रेक्शन, इसके अलावा जो आपका है, ठीक है, समझ गए ना, यानी कि चेंज इन सप्लाई का या शिफ्ट इन सप्लाई का, तो वो जो डिफरेंसेस हैं आपस में बहुत सारे दे रखे हैं, वो ज़रूर से पढ़ने हैं क्योंकि वो इसी के पार्ट्स हैं, ठीक है। अगर ये कंसेप्ट क्लियर है तो वो वाले कंसेप्ट भी आप आसानी से डिफरेंस फाइंड आउट कर सकते हो। इसके बाद है गाइस मार्केट फॉर्म चैप्टर, जिसमें आपका सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन मार्केट आ रही है, तो उसके फीचर्स तो आपको करने हैं, डेफिनेशन करनी है। इसके अलावा इम्प्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस कि आपके फीचर्स में इम्प्लीकेशन दे रखी है कि large number of a buyer and supplier क्या इंप्लाई करते हैं, तो वो ज़रूर पढ़ना है कि भाई large number of buyer and supplier है तो उससे हमारे मार्केट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब फ़र्क नहीं पड़ता इन द सेंस ये नहीं कि बायर से कोई भी एक्स्ट्रा पैसा चार्ज नहीं कर सकता है। बायर अगर मार्केट छोड़ के जाए या सप्लायर मार्केट छोड़ के जाए तो मार्केट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो चीज़ मैं बोल रही थी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब ये था। इसके बाद है गाइस प्राइस डिटर्मिनेशन चैप्टर, जिसमें आपको सिंपल एप्लीकेशन तो पता ही है डिमांड एंड सप्लाई कर्व का, ठीक है। वो कंसेप्ट बहुत आसान है, वो करने के साथ साथ आपको प्राइस सीलिंग, प्राइस फ्लोर को नहीं छोड़ना, क्योंकि ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो गाइस आपके Economics में बहुत कम कंसेप्ट है, बट इन्हें अच्छी तरीके से समझ के जाना है क्योंकि एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। आई होप गाइस ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी। अगर फिर भी कोई क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, Tabitamassey आईडी है, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.